हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस, अगर आप लोग options trading करना चाहते हैं और आप लोगों को ऑप्शंस के बारे में कुछ भी नहीं पता तो ये वीडियो आपके लिए है। ये वीडियो पे आपको बेसिक नॉलेज मिल जाएगा। ओके, अगर आप लोग ऑप्शन से रिलेटेड एडवांस नॉलेज लेना चाहते हैं तो आप लोग हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। लेकिन इस वीडियो पे मैं आप लोगों को बेसिक सिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज के वीडियो पे मैं आपको सिखाने वाला हूं how to do options trading, options trading कैसे किया जाता है, सी एंड पी क्या होता है, ठीक है, उसके बाद atm, itm, otm क्या होता है और how to select premium. ये चार चीज आज के वीडियो पे मैं आपको सिखाने वाला हूं। तो पहले हम ये देख लेते हैं how to do options trading, options trading कैसे करें। तो देखिए, options trading करने के लिए आपको अपना एक डीमैट अकाउंट ओपन कराना होगा। ओके, और इंडिया का जो नंबर वन ब्रोकर है वो है एंजल वन और आपका है जेरोधा। यहां से आप अपना क्या करेंगे, डीमैट अकाउंट ओपन कराएंगे और यहीं से आप options trading करेंगे। ये दोनों जो ब्रोकर है वो इजी टू यूज है, इस ब्रोकर का यूज आप आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों का दो जगह से डीमैट अकाउंट होना ही चाहिए, एक है एंजल वन और एक है जेरोधा। यहीं पे आप लोगों को करना है options trading. ओके, तो ये पहले आपका क्वेश्चन का आंसर मिल गया। दूसरा ये है कि सी एंड पी क्या है। अब जैसे कि आप लोग अपना डीमैट अकाउंट ओपन करा चुके हैं, अब आप लोगों को ट्रेडिंग करना है, options trading करना है। तो जैसे कि मान करके चलते हैं अभी हमारा nifty 50 का प्राइस चल रहा है इक्कीस हजार का। ओके, अब आप इक्कीस हजार पे ट्रेड करना चाहते हैं तो इक्कीस हजार पे अब आपको दो ऑप्शंस दिखाई देगा। अब जैसे ही आप सर्च बार में इक्कीस हजार सर्च करेंगे ना तो आपको दो ऑप्शंस दिखाई देगा, सी और इक्कीस हजार का पी, ये दो ऑप्शंस दिखाई देगा। ओके, तो ये सी क्या होता है, पी क्या होता है, ध्यान से समझिएगा। अगर मार्केट ऊपर जा रही होती है, ठीक है, अगर मार्केट हमारा ऊपर जा रही होती है तो हम क्या करते हैं, सी बाय करते हैं। और अगर मार्केट हमारा नीचे गिर रही होती है तो हम क्या करते हैं, पी बाय करते हैं। जैसे कि कोई स्टॉक, टाटा मोटर्स का कोई स्टॉक है, ठीक है, अब टाटा मोटर्स पे हमको अपना व्यू बनाना है। ओके, अब टाटा मोटर्स अगर ऊपर जा रही है तो हम क्या करेंगे, बाय करेंगे, और अगर टाटा मोटर्स नीचे गिर रही है तो हम सेल करके पैसा बनाएंगे, ये हमको पता है, ठीक है। उसी टाइप से ऑप्शंस पे अगर मार्केट हमारा ऊपर जा रही होती है तो हम सी बाय करते हैं, मार्केट अगर नीचे गिर रही होती है तो हम पी बाय करते हैं। ये एक सिंपल सा लॉजिक है। ओके, सिंपल सा लॉजिक है। ओके, अब अगला हम देख लेते हैं atm, itm, otm होता क्या है। atm मींस होता है सर आप लोगों का एट दी मनी।
ठीक है, ITM मींस होता है इन दी मनी और आपका OTM मींस होता है आउट ऑफ द मनी. ठीक है, ATM मींस होता है at the money, ITM means होता है इन द मनी और OTM मींस होता है आउट ऑफ द मनी। तो जैसे कि हमने कहा अभी हमारा nifty 50 का प्राइस क्या चल रहा है, इक्कीस हजार रुपए चल रहा है। ठीक है, तो हम इक्कीस हजार को क्या कहेंगे, इसी को हम कहेंगे स्पॉट प्राइस या इसी को हम कहेंगे ATM. अब जैसे जैसे आपका स्ट्राइक प्राइस कम होते जाएगा, ठीक है, उसको हम कहते जाएंगे ITM। जैसे कि ये हो गया बीस हजार, ये हो गया उन्नीस हजार, ये हो गया अठारह हजार, ये क्या हो जाएगा आपका ITM। उसी टाइप से अगर आपका स्ट्राइक प्राइस बढ़ते जाएगा, जैसे कि आपका बाईस हजार, तेईस हजार, चौबीस हजार, तो ये सब क्या हो जाएगा आपका OTM, out of the money. ठीक है, ये आपका एक स्ट्राइक प्राइस है, यहीं पे हमारा मार्केट चल रहा है, इसी को हम, हम कहते हैं ATM। ATM से ऊपर वाले स्ट्राइक प्राइस यानी कि बोल सकते हैं बाईस हजार, तेईस हजार, चौबीस हजार, ये हो जाएगा हमारा OTM। और ATM से नीचे वाला प्राइस जैसे कि बीस हजार, उन्नीस हजार, अट्ठारह हजार, ये क्या हो जाएगा आपका ITM। और मैं आपको बता दूं ATM पे आपका प्रीमियम का वैल्यू लिमिटेड होता है। तो ATM में मानकर चलते हैं हमारा प्रीमियम का वैल्यू क्या है, सौ रुपए है। ठीक है, और OTM पे आपका प्रीमियम का वैल्यू कम होते जाता है, अस्सी रुपए, पचास रुपए, तीस रुपए। और ITM पे आपका प्रीमियम का वैल्यू बढ़ते जाता है, डेढ़ सौ रुपए, दो सौ रुपए, ढाई सौ रुपए। आप देख पा रहे हैं जैसे जैसे आप ऊपर जा रहे हैं आपका प्रीमियम का वैल्यू बढ़ते जा रहा है, जैसे जैसे आप नीचे आ रहे हैं आपका प्रीमियम का वैल्यू घटते जा रहा है। ठीक है, तो ये होता है आपका ATM, ITM और OTM। और इससे रिलेटेड और मैं डीपली वीडियो बनाया हूं, एडवांस वीडियो बनाया हूं, तो वो अभी आप जा करके देख सकते हैं। अभी मैं आप लोगों को बेसिक सिखा रहा हूं। उसके बाद एक लास्ट है guys, how to select premium. ठीक है, आपको प्रीमियम सेलेक्ट करना है। ठीक है, तो यह कहा जाता है कि आपको ऑलवेज ट्रेड करना है ITM पे। ITM पे क्यों? क्योंकि ITM पे प्रीमियम का वैल्यू हाई होता है। देखिए डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, साढ़े चार सौ, पांच सौ, इस टाइप से आपको प्रीमियम मिलेगा। तो ऑब्वियसली जिसका प्रीमियम का वैल्यू हाई है वो तेजी से मूवमेंट करेगा, है ना। और जिसका प्रीमियम का वैल्यू ऑलरेडी ट्वेंटी रुपीस है, बीस रुपए है, तो वो क्या मूवमेंट करेगा, है ना। तो ये कहा जाता है कि आपको ऑलवेज ट्रेड करना है ITM पे, इन द मनी पे, बड़े प्रीमियम पे काम करना है, थ्री हंड्रेड प्लस वाले प्रीमियम पे काम करना है, क्योंकि ये तेजी से ग्रो करता है।
ठीक है, तो ये चीज आप लोगों को माइंड पे सेट करके रखना है और option trading आप लोगों को अच्छे से करना है। अगर वीडियो थोड़ा सा स्पीड हो गया होगा तो एक बार और इसको स्लो करके देखिए, लेकिन एक दो बार जरूर देखिए, कुछ ना कुछ तो आप लोगों को सीखने को मिलेगा इस बेसिक वीडियो से। आगे मैं आप लोग को और एडवांस सिखाऊंगा और एडवांस वीडियो बन चुका है मेरे चैनल पे होगा, तो जाकर के देखिए और चीजें सीखिए। ओके गाइस, तो चलिए नए वीडियो में मिलते हैं जल्दी ही, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।